Microsoft Word में हम ज़्यादातर फंक्शंस जो परफॉर्म करते हैं वो हम करते हैं माउस की हेल्प से। जैसे कि अगर मेरे को यहाँ पर कोई टेक्स्ट सिलेक्ट करना है तो हम इस तरीके से माउस से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर मेरे को ये वर्ड फाइल को एग्जिट करना है तो हम क्रॉस के बटन पर जाएंगे और उसको एग्जिट कर देंगे। या फिर सपोज अगर मेरे पास में ये पिक्चर है और मेरे को इसको कट करना है तो हम राइट क्लिक करके इसको कट यहाँ से कर सकते हैं। तो ये सभी फंक्शंस जो हैं ये हम माउस की हेल्प से परफॉर्म करते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है आप माउस की हेल्प से ही इन्हें करें। इसके लिए कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी होती हैं। तो इस वीडियो में हम क्या सीखेंगे, हम शॉर्टकट मेथड सीखेंगे, यानी कि शॉर्टकट कीज को हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप वो सभी फंक्शंस को परफॉर्म कर सकते हैं। तो इन चीज के लिए आपको माउस को उठाने की जरूरत भी नहीं है, माउस को हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, आप सिर्फ अपने कीबोर्ड की हेल्प से इन्हें परफॉर्म कर सकते हैं। तो आइए हम सीखते हैं इस वीडियो के अंदर कि कैसे हम इन फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं microsoft word के अंदर। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं फर्स्ट शॉर्टकट की। तो पहली जो शॉर्टकट की है ये है control plus O. Control plus O क्या करेगा, यहाँ पर मैंने लिखा है use to open files in your computer. तो अब हम खोल लेते हैं ms word और यहाँ पर हम दबा देते हैं कंट्रोल प्लस ओ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आ गया ओपन, और यहाँ से आप अपनी कोई भी ms word की जो फाइल है उसको आप ओपन कर सकते हैं। तो ये है पहली शॉर्टकट की। अब दूसरी शॉर्टकट की हम देख लेते हैं। ये हमारे पास में है कंट्रोल प्लस एन। तो अगर आप कंट्रोल प्लस एन करेंगे तो वो ओपन कर देगा एक न्यू या फिर जिसको हम बोल देते हैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट, यानी कि वो आपको एक खाली पेज दे देगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये एक डॉक्यूमेंट पहले से बना रखा है। अगर मेरे को एक नया पेज चाहिए इसके अलावा तो हम करेंगे कंट्रोल प्लस एन। अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये दो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर इस तरीके से दिखा देगा, एक तो जो मेरा बना हुआ है और एक जो मेरा नया है। अब यहाँ पे आप कुछ भी जो कॉपी पेस्ट आपने किया है उसको कुछ भी आप कर सकते हो, या फिर जो भी आपको नया डॉक्यूमेंट बनाना है आप उसको भी यहाँ पे बना सकते हो। तो साथ ही साथ आप एक दो तीन कितने भी डॉक्यूमेंट इस तरीके से खोल सकते हो। अभी हम इसको कर देते हैं क्लोज। तो ये था हमारे पास में सेकेंड शॉर्टकट। अब हमारी जो तीसरी शॉर्टकट की है ये है कंट्रोल प्लस ए। तो अगर हम कंट्रोल प्लस ए करेंगे तो हमारा क्या होगा, selects all content of the page. तो दबा देते हैं कंट्रोल प्लस ए। अब आप देख सकते हो मेरे को माउस को छेड़ने की भी जरूरत नहीं पड़ी है यहाँ पर, और सारा का सारा जितना भी मेरा कंटेंट था इन पेजेस के ऊपर वो सारा सिलेक्ट हो गया है। आप देख सकते हैं ऊपर से लेकर नीचे तक पूरे पेजेस जो है वो पूरा सिलेक्ट हो गए हैं।
तो आप एक ही बारी में सिर्फ दो कीज का यूज करके कंट्रोल और ए दबा के आप सारा का सारा कंटेंट जो है वो इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं और जो भी आपको उसके आगे फंक्शन करने हैं वो आप उनको कर सकते हैं। तो ये थी हमारी तीसरी शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस ए। अब नेक्स्ट जो है ये है हमारा शिफ्ट प्लस लेफ्ट एरो। तो हमारी जो अब है ये है शिफ्ट प्लस लेफ्ट एरो। तो हम कहीं भी यहाँ पर बीच में जो है इसको डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर इसको क्लिक कर दिया है, आप देख सकते हैं। अब मैंने दबाया शिफ्ट प्लस लेफ्ट। अब ये क्या करेगा, अब ये सारे टेक्स्ट को सिलेक्ट करना शुरू कर देगा राइट टू लेफ्ट, जैसा कि आपको दिख रहा है। जितनी बार आप लेफ्ट वाला एरो दबाएंगे उतना ही ये टेक्स्ट सिलेक्ट करता चले जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं select text from right to left, क्योंकि आप लेफ्ट वाला एरो दबा रहे हैं तो राइट से लेफ्ट की तरफ ये सिलेक्ट करता रहेगा टेक्स्ट को, वरना सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन मैंने भी आपको बता दिया है। नेक्स्ट है हमारे पास में शिफ्ट प्लस राइट एरो। जैसे अभी हम राइट टू लेफ्ट सिलेक्ट कर रहे थे वैसे ही लेफ्ट टू राइट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए मैंने इसको यहाँ से स्टार्ट किया था करना और राइट से लेफ्ट में ये सिलेक्ट हो गया था। अब हम यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं और सिलेक्ट कर देते हैं शिफ्ट और राइट को। अब आप देख सकते हैं ये लेफ्ट से राइट की तरफ जो है सिलेक्ट होता जा रहा है सारा का सारा टेक्स्ट। तो ये थी हमारी शॉर्टकट की। ये सिलेक्ट करेगा टेक्स्ट को लेफ्ट टू राइट। नेक्स्ट हमारी शॉर्टकट की control plus X. Control plus X दबाने से क्या होगा, आपकी जो इमेज है, आपका जो भी कोई टेक्स्ट है या फिर जो भी कोई ऑब्जेक्ट आपने उसमें डाल रखा है, जो भी डॉक्यूमेंट है उसके अंदर, उसमें ये क्या करेगा, उसको कट कर देगा वहां से। जैसे कि सपोज मैंने यहाँ पर ये इमेज ले रखी है, तो आप माउस की हेल्प से करोगे कट, लेकिन आप डायरेक्टली यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके क्या कर सकते हो, कट कर सकते हो। मैंने इसको सिलेक्ट किया और किया कंट्रोल प्लस एक्स। अब आप देख सकते हो वो इमेज यहाँ से गायब हो गई क्योंकि वो यहाँ से कट गई है और ये यहाँ पे वापस आ गई है अभी। तो आप इस तरीके से इसका यूज कर सकते हो। तो मैंने किया इसको कंट्रोल प्लस एक्स, तो ये क्या हो जाएगी, इमेज यहाँ से हट जाएगी। अगर सपोज मेरे को ऐसे टेक्स्ट हटाना है यहाँ से, तो आप इसको भी कर सकते हो कंट्रोल प्लस एक्स, तो वो टेक्स्ट भी आप देख सकते हो गायब हो गया है। नेक्स्ट जो हमारा है ये है हमारा control plus C. Control plus C क्या करता है, जैसे कि सी है तो मतलब कॉपी, तो ये आपका कॉपी करेगा टेक्स्ट को, इमेज को, या फिर जो भी चीज आपने अपने क्लिपबोर्ड पे आपको रखनी है। जैसे कि ये इमेज है, मैंने इसको किया कंट्रोल प्लस सी, तो ये मेरी हो गई कॉपी। अब सपोज मेरे को उसको यहाँ पे जो है पेस्ट करना है, तो मैं दबाऊंगी कंट्रोल प्लस वी, तो ये पेस्ट भी हो जाएगी। तो इस तरीके से आप कंट्रोल सी और कंट्रोल we दोनों का यूज कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप कोई चीज कॉपी करेंगे तो वो कहीं ना कहीं आपको पेस्ट भी करनी होगी, तभी इसने कॉपी किया है। तो पहले हमने इसको किया कॉपी और फिर हमने इसको कर दिया यहाँ पे पेस्ट। आप देख सकते हैं इमेज जो है वो दोनों जगह पे आ गई है इस वजह से, एक ऊपर और एक नीचे।
तो कंट्रोल सी क्या करता है, कॉपी कर देता है, और कंट्रोल we जो है ये हमारा क्या करता है, यूज टू पेस्ट। मतलब जो भी चीज आपने अपनी कॉपी की है क्लिपबोर्ड पे, टेक्स्ट है या फिर इमेज है, उसको ये वहां पर पेस्ट कर देगा। अगर मेरे को ये वाली जो टेक्स्ट है ये मैंने कॉपी करना है तो कंट्रोल सी दबाएंगे, और अगर ये वाली चीज मेरे को यहाँ पर चाहिए तो उसको कंट्रोल we कर देंगे तो वो यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर भी है वो चीज और यहाँ पर भी है। अगर आप कॉपी करते हैं तो वो दोनों जगह पर मौजूद रहेगी, जहां पर वो पहले थी वहां पर भी और जो आपने नई जगह चूज करी है वहां पर भी। लेकिन अगर आप किसी चीज को यहाँ से कट कर देते हैं तो कंट्रोल एक्स से मैंने इसको कट किया तो ये यहाँ से गायब हो गई है, लेकिन दूसरी जगह पर ये चली जाएगी। तो अगर आप कट करते हैं तो वहां से ये हट जाती है, लेकिन अगर आप कॉपी करते हैं तो दोनों जगह पर ये आ जाती है। ये इनमें डिफरेंस है। कंट्रोल we हमारा हो गया है। नेक्स्ट है हमारा कंट्रोल जेड। तो अगर आप अभी देख सकते हैं मैंने कई बार यहाँ से इस इमेज को जो है कट किया, मैंने कट कर दिया, ओहो गलती से कट हो गई, तो मेरे को इमेज वापस चाहिए। अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल जेड करेंगे। जैसे कि अभी मैंने ये परफॉर्म भी किया था, अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने इसको कंट्रोल एक्स करके क्या किया था, कट किया था, लेकिन कंट्रोल जेड दबाते ही मेरे पास वापस आ गई। तो कंट्रोल जेड असल में कर क्या रहा है, कंट्रोल जेड से आप अंडू कर सकते हैं। कंट्रोल जेड आपके जो भी आपने चेंजेस किए हैं, जो भी आपकी लास्ट स्टेप होंगे या फिर जो आपने रिसेंट चेंज किए होंगे अपने डॉक्यूमेंट के अंदर, उन सबको ये वापस से उसी पोजीशन में ला देगा। यानी जो पहले पोजीशन थी उसकी वापस से वहीं पर वो आ जाएंगे। तो पहले ये इमेज यहीं पर थी, लेकिन मैंने इसको क्या करा, कट कर दिया। तो अगर आप कंट्रोल जेड करेंगे तो वो वापस से उसी पोजीशन में आ जाएगी चीज जैसे कि वो पहले थी। अगर आप और ज्यादा कंट्रोल जेड करेंगे तो बाकी की जो इससे पहले के जो स्टेप्स हुए थे वो भी आपके इस तरीके से होते जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैंने यहाँ से कट किया था, लेकिन ये वापस आ गया यहाँ पर एज it is. तो कंट्रोल जेड आपका क्या करता है, आपके चेंजेस को अंडू करते चले जाता है। जितनी बार आप कंट्रोल जेड दबाएंगे वो उतना ही बैकवर्ड जाएगा स्टेप्स के अंदर। तो ये आपके चेंजेस को अंडू कर देता है। जो भी आपने रिसेंट चेंज किए होंगे, चाहे फोटो को आपने गलती से डिलीट करा हो, चाहे टेक्स्ट गलती से डिलीट करा हो, या फिर आपने कॉपी पेस्ट गलत कर दिया हो, तो उस चीज को ये अंडू कर देगा और आप फिर से उसको ठीक कर सकते हैं। तो ये था हमारा कंट्रोल जेड का। अब है हमारे पास में कंट्रोल वाई। कंट्रोल वाई जैसे कि जेड हमारा अंडू करता है तो वाई हमारा रीडू कर देता है। यानी कि सपोज अब मेरे पास में गलती से मैंने इसको क्या करा, मैंने इसको वापस से, सपोज मैंने इसको पहले कट कर दिया, अब मैंने इसको वापस से यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब मेरे को भी गलती से यहाँ पे आ गया है, मेरे को यहाँ पे चाहिए नहीं, तो अब हम क्या करेंगे, इसको कंट्रोल वाई कर देंगे तो ये फिर से गायब हो जाएगा। तो मतलब आपने यहाँ पर इस चीज को जो कट किया, आप इसको वापस ला सकते हैं Z दबा के, कंट्रोल Z, और इसको वापस से हटा सकते हैं कंट्रोल वाई करके भी। तो कंट्रोल वाई क्या करता है, आपने जो लास्ट स्टेप किया है उसी को वापस से वो ला देता है। तो अगर मैंने इसको गलती से Z से मैं इसको वापस ला सकती हूँ और Y से इसको वापस से हटा सकती हूँ। तो Z आपका जो क्या करता है, स्टेप्स को अंडू कर देता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये अंडू करता है, यानी कि जो भी स्टेप्स हुए हैं उनको वापस से पीछे ले जाएगा। लेकिन जो कंट्रोल वाई है वो उनको वापस से रीडू कर देता है। तो नेक्स्ट है हमारे पास में control plus W. Control plus W क्या करता है, किसी भी प्रोग्राम या फिर डॉक्यूमेंट को क्लोज कर देता है। तो अगर मेरे पास में डॉक्यूमेंट है, मैंने इसको किया कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, अब आप देख सकते हो ये कह रहा है कि चेंजेस को सेव करना चाहेंगे या फिर नहीं, तो यानी कि ये आपको प्रोग्राम को क्लोज करने के लिए कह रहा है। तो फिलहाल हम इसको क्लोज नहीं करेंगे क्योंकि हमें आगे इसमें बताना है। तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू क्या करता है, प्रोग्राम या फिर जो भी डॉक्यूमेंट बना रहे हो उसको क्लोज करने के लिए पूछता है। अब नेक्स्ट हमारे पास में यहाँ पर है कंट्रोल प्लस एस। तो अगर आपके पास में ये प्रोग्राम है, आप यहाँ पर जा सकते हैं फाइल में और फिर इसको सेव या फिर सेव एज कर सकते हैं with the help of mouse. लेकिन अगर आपको शॉर्टकट में करना है तो आप क्या दबाएंगे, control plus S. Control plus S दबाने से फिलहाल मैंने डॉक्यूमेंट जो है ये सेव कर रखा है, लेकिन अगर मेरे पास में कोई नया डॉक्यूमेंट है इस तरीके से, सपोज मेरे पास में ये डॉक्यूमेंट है, मेरे को इसको सेव करना है, तो हम दबाएंगे कंट्रोल प्लस एस। अब आप देख सकते हो ये पूछ रहा है सेव दिस फाइल, तो कंट्रोल एस से यहाँ पर ये क्या बताता है, ये चेंजेस को सेव कर देगा, यानी कि जो मेरा बना बनाया डॉक्यूमेंट है जो ऑलरेडी सेव है उसको या तो उसमें चेंजेस जो भी होंगे उनको सेव करता रहेगा, या फिर जो आप नया डॉक्यूमेंट बना रहे हो उसको ये सेव करने के लिए पूछेगा आपसे। जैसे मेरा ये वाला जो डॉक्यूमेंट है इसको हम कैंसिल कर देते हैं, ये फाइल हमें सेव नहीं करनी है। ये जो मेरा सेव डॉक्यूमेंट है ऑलरेडी आप देख सकते हो यूनिवर्स वर्क फाइल्स पे लिखा हुआ है, ये सेव है मेरा डॉक्यूमेंट। अगर हम इसमें कंट्रोल एस करेंगे तो यहाँ पर ये जो है दिखाता रहेगा कि चेंजेस जो है वो साथ ही साथ सेव होते जा रहे हैं। लेकिन जो नया डॉक्यूमेंट होगा जिसको आपने अभी तक सेव नहीं किया है उसको आप कंट्रोल एस दबा के आसानी से किसी भी फाइल नेम के साथ में और जहां भी आपको लोकेशन उसकी सेलेक्ट करनी है वहां पे आप सेव कर सकते हो। तो ये आप कंट्रोल एस से इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये था कंट्रोल एस का। नेक्स्ट है control plus P. Control P करने से क्या होता है, प्रिंट कर देता है डॉक्यूमेंट या फिर जितने भी आपके पेजेस हैं। सपोज ये जो मेरे पेजेस हैं इन्हें प्रिंट करना है, हमने ठीक से इसको टाइप कर लिया है। अब हम दबाएंगे कंट्रोल पी, और ये हमसे पूछ लेगा प्रिंट करने के लिए। अब आप देख सकते हो प्रिंट करने के लिए सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गई है। आपको कैसे कैसे प्रिंट करना है वो आप इसको देख सकते हो। कौन से प्रिंटर से निकालना है, कितनी कॉपीज बनानी है, किस तरीके का आपको उसमें फॉर्मेट रखना है। ठीक है, ये था प्रिंट के लिए। कंट्रोल पी से पी से प्रिंट। नेक्स्ट है control plus F two. F two दबाने से क्या देगा? प्रिंट का प्रीव्यू देगा। प्रीव्यू आपको पता ही होगा क्या होता है। जैसे कि मैंने कंट्रोल एफ टू दबाया अगर, तो फिर से ये मेरे को क्या दे देगा? प्रिंट किस तरीके से करना है, कौन से प्रिंटर से निकालना है, कि क्या क्या उसकी सेटिंग है, किस तरीके से एक साइड पे दो साइड पे, जैसे भी हम प्रिंटर से निकालते हैं वैसे ही आपसे ये इंफॉर्मेशन मांगेगा और आप प्रिंट कर सकते हैं इससे। तो ये उसका बस प्रीव्यू जैसे हम प्रिंट में निकालते हैं वैसे ही दिखाएगा। अब जो कंट्रोल एफ टू था इसका यूज हमने देख लिया है। नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है ये है कंट्रोल प्लस एफ। इससे आप क्या कर सकते हैं, कोई भी वर्ड या फिर कोई भी फ्रेज या फिर कोई भी पूरा सेंटेंस जो है वो आप आसानी से किसी भी डॉक्यूमेंट के अंदर फाइंड कर सकते हैं। अब जैसे मेरे पास में ये डॉक्यूमेंट है, अब मेरे को फटाफट से एक लाइन ढूंढनी है या फिर एक वर्ड ढूंढना है, मेरे को वो पता नहीं है, अब मैं इसमें ढूँढने तो बैठूँगी नहीं, तो आसानी से आप कैसे ढूंढ सकते हैं इसके अंदर, आपको बस दबाना है कंट्रोल प्लस एफ। अब कंट्रोल एफ दबाते ही आपके पास में नेविगेशन टैब खुल जाएगा इस तरीके से, या फिर यहाँ पर भी खुल जाता है विंडोज सेवन में। फिलहाल इसमें यहाँ पर आ रहा है, कहीं ना कहीं खुलेगा जरूर। अभी यहाँ पर आ रहा है नेविगेशन के लिए। अब आप यहाँ पे डालेंगे, सपोज मेरे पास में इसके अंदर होगा लाइट वर्ड जरूर, हाँ है, ठीक है। तो इसके अंदर लाइट वर्ड जो है, देखो आप यहाँ पे हाईलाइट करके इसने दिखा दिया मेरे को। जैसे ही मैंने यहाँ पे लाइट टैप किया, यहाँ पर मेरे को छह रिजल्ट दिखा रहा है, यानी इसके अंदर ये वर्ड कितनी बार आया, छह बार आया है। अब इसमें मैं ऊपर नीचे करके देख सकती हूँ, इस वाले वर्ड, इस वाले जो ये जो मेरे को फंक्शंस दे रखे हैं इससे क्लिक करके कि कहाँ कहाँ पर मेरा लाइट है। अब सपोज मेरे को इसी लाइन को ढूंढना था और ये वाली लाइन मेरे को आसानी से अब मिल गई। इस वाले वर्ड से मैंने ये पूरी लाइन यहाँ पे ढूंढ ली है। अब ये सारी आप रिजल्ट दिखा देगा जहां जहां पर लाइट वर्ड का यूज हो रहा है। इसी तरीके से आप कोई भी वर्ड यहाँ पर डाल सकते हैं। मैंने यूनिवर्स डाल दिया, अब इसके बहुत सारे रिजल्ट्स आएंगे, पंद्रह रिजल्ट आ रहे हैं इसके। तो आप ऐसे करके अपने पूरे डॉक्यूमेंट में देख सकते हैं, या फिर कोई भी वर्ड, कोई भी सेंटेंस, किसी भी चीज को आप ढूंढ सकते हैं बड़ी आसानी से। तो ये था कंट्रोल एफ का यूज। एफ मतलब फाइंड करना किसी चीज को। तो इस डॉक्यूमेंट के अंदर हम फाइंड कर सकते हैं वर्ड या फिर फ्रेज को आसानी से। नेक्स्ट जो हमारे पास में है शॉर्टकट की, ये है कंट्रोल प्लस एच। एच से क्या होता है, use to find and replace a text. तो अभी हम इसको क्लोज कर देते हैं। अगर मैंने दबाया कंट्रोल प्लस एच, तो आप यहाँ पे देख सकते हो अभी हमने जो कौन सा यूज किया था, फाइंड यूज किया था, ये वाला यूज किया था हमने फाइंड, यानी हम कोई भी वर्ड फ्रेज को ढूंढ सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास में ये आ रहा है रिप्लेस। रिप्लेस क्या करेगा, मतलब इस वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर जहां जहां पे भी ये यूनिवर्स यूज हुआ है वर्ड, उसकी जगह मैं चाहती हूँ कि वो लाइट को लिख दे।
आपको समझ में आ रही होगी ये चीज, क्योंकि ये वाला जो वर्ड है ये क्या है कि इस वर्ड को ढूंढना है और रिप्लेस किससे करना है, लाइट से करना है। यानी जहां जहां भी, भी मेरा इस वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर यूनिवर्स लिखा होगा वहां पे अब क्या आ जाएगा, लाइट लिख जाएगा। तो मेरे को सिर्फ इसी वाले में रिप्लेस करना है, यानी जहां वाला सिलेक्ट है वही वाला रिप्लेस होगा या फिर रिप्लेस ऑल, यानी पूरे डॉक्यूमेंट के अंदर हर जगह पे अब ये लाइट को लिख देगा। तो हम कर देते हैं, अ, रिप्लेस ऑल। तो ये दिखा दिया इसने ऑल डन, सबको रिप्लेस कर दिया इसने लाइट से। We made 15 replacement, क्योंकि 15 जगह पे मेरा यूनिवर्स लिखा हुआ था। अब हम देख लेते हैं सबसे स्टार्टिंग में भी यहां पर मैंने लिखा था the universe was born with the big bang, लेकिन अब इसने क्या लिख दिया, the light was born with the big bang. तो अब आप देख सकते हो यूनिवर्स की जगह इसने क्या लिख दिया, यहाँ पे लाइट लिख दिया। तो जहां जहां भी यूनिवर्स वर्ड यूज हो रहा था वहां पर इसने अब लाइट को रिप्लेस कर दिया उसको। जहां जहां पे भी अब यूनिवर्स था वहीं वहीं आप देख सकते हो। अब यूनिवर्स कहीं पर भी इस डॉक्यूमेंट के अंदर आपको नहीं दिखेगा। ये किस लिए यूज हो सकता है, सपोज मैंने पूरे डॉक्यूमेंट में एक गलती कर दी है, मैंने बिग बैंग को B I double G B A N G, suppose मैंने पूरे डॉक्यूमेंट में इस तरीके से लिख दिया है। अब मैं पूरे डॉक्यूमेंट में ढूंढ ढूंढ के उस वर्ड को सही तो नहीं कर सकते ना। इससे इजी क्या है कि कंट्रोल एच दबाओ और मैं यहाँ पर लिख देती हूँ जहां जहां पर मैंने B I B I double G B A N G, ठीक है, गलत वाला जो मेरा वर्ड था, गलत वाले वर्ड को किससे ये सही, सही कर देगा, बिग बैंग, ठीक है। तो जो गलत वाला वर्ड है उसको आप यहाँ लिख सकते हो और सही वाले से रिप्लेस कर देगा, रिप्लेस ऑल। क्योंकि देखो मैंने एक ही जगह पर अभी गलती करी थी दिखा के, बी आई डबल जी लिखा था, तो उसने रिप्लेसमेंट भी कितनी करी है, एक करी है, यानी उसने उसको भी ठीक कर दिया। ओके, अब आप देख सकते हो तो पूरे डॉक्यूमेंट में आपको वो जगह जगह जाके ठीक करने की जरूरत नहीं है, ये अपने आप उसको देख के ठीक कर देगा। बस आपको पता होना चाहिए वो कौन सा वर्ड है जिसको हमें ठीक करना है। तो ये फाइंड करके और रिप्लेस कर देगा आपके टेक्स्ट को। ये टेक्स्ट के लिए ही है। कंट्रोल प्लस एच दबाना है और उसको रिप्लेस कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारे पास में control plus G. Control plus G क्या करता है, गो टू, यानी किसी भी लाइन पे, किसी भी पैराग्राफ पे या फिर किसी भी पेज पे आपको जाना है तो आप गो टू का यूज कर सकते हो। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कंट्रोल प्लस जी, जी मतलब गो टू, तो कंट्रोल प्लस जी। अब आप देखो अभी हमने यहाँ पे देख लिया है, फाइंड देख लिया, रिप्लेस करना भी देख लिया। अब नेक्स्ट क्या है, गो टू। तो आप गो टू से यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि ये पूछ रहा है पेज, किस पे जाना है आपको, पेज पे जाना है, सेक्शन पे जाना है, लाइन पे जाना है, बुक मार्क पे जाना है, कमेंट या फिर फुटनोट, ये सब चीजें इसमें पूछ रखी हैं, काफी सारी चीजें इसमें पूछ रखी हैं। तो हमें फिलहाल पेज पे जाना है, इसमें कितने पेजेस हैं? इसमें है फाइव पेजेस। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं पेज नंबर। मेरे को कौन से पेज पे जाना है? मेरे को जाना है पेज नंबर थ्री पे। अब आप यहाँ पे करोगे गो टू, तो ये आपको डायरेक्टली पेज नंबर थ्री पे पहुंचा देगा। तो ये मेरा पेज नंबर थ्री है। अब आप यहाँ पे देख भी सकते हो पेज नंबर थ्री लिखा है। अगर आप कंट्रोल प्लस जी दबाओगे तो आप किसी लाइन पे जाना चाहते हो, तो इस पूरे डॉक्यूमेंट में जितनी लाइंस हैं आपको किसी पर्टिकुलर लाइन पे जाना है। तो मैं यहाँ पे फिल कर देती हूँ, मेरे को चाहिए लाइन नंबर ट्वेल्व और कर देते हैं गो टू। तो आप देख सकते हो लाइन नंबर बारह पे ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर ले आएगा। लाइन नंबर ट्वेल्व ये है क्योंकि यहाँ पर इसका कर्सर आ रहा है, तो ये वाली मेरी लाइन नंबर बारह है। ऐसे आप गो टू शॉर्टकट की का इसमें यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में control plus L. Control plus L क्या करेगा, आपके पास में जो भी लाइन है, किसी सिंगल लाइन को भी या फिर खूब सारी लाइंस को या फिर किसी पैराग्राफ को पूरे, ये उनको लेफ्ट में अलाइन कर देगा। अलाइन करने का मतलब क्या होता है, एक सीध में लेके आएगा। जैसे कि मेरे पास में ये वाला पैराग्राफ है, सिर्फ इतना मैंने पैराग्राफ ये ले लिया है। अब मेरे को करना पड़ेगा कंट्रोल प्लस एल इसको लेफ्ट में अलाइन करने के लिए। ये हो गया मेरा लेफ्ट अलाइन। ये वाले जो फंक्शंस हैं ये आप कैसे कर सकते हैं, ये आप यहाँ पे जाएंगे, होम में जाएंगे और उसके बाद में आप इन वाले फंक्शंस का यहाँ पे यूज करेंगे लेफ्ट या फिर राइट में अलाइन करने के लिए। लेकिन आप कीबोर्ड की हेल्प से सिर्फ कंट्रोल एल दबा सकते हैं तो ये लेफ्ट में अलाइन हो जाएंगे इस तरीके से। ये हो गया लेफ्ट अलाइन, ठीक है। ये जैसे लेफ्ट में अलाइन हुआ है ऐसे ही आप कैसे कर सकते हो, कंट्रोल प्लस आर दबा के राइट में अलाइन कर सकते हो। तो अब हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको कर देते हैं कंट्रोल प्लस आर. देखो अभी हो गया ना राइट में अलाइन। इसकी अलाइनमेंट आप देख सकते हो राइट की तरफ ही है पूरी, बाकी सारा टेक्स्ट आए ऐसे रह जाए, लेकिन राइट की तरफ ये पूरा अलाइन हो गया है। ये थी राइट के लिए अलाइनमेंट। अब जो नेक्स्ट है वो है हमारा कंट्रोल प्लस ई, ये करेगा सेंटर में अलाइन। तो अब हम दबा देते हैं कंट्रोल प्लस ई, तो ये हो गया मेरा पूरा सेंटर में text. Use to align in centre of the page. Next है हमारा control plus J, use to justify a paragraph. अब इसका क्या मतलब है ये देख लेते हैं। मैंने इसको सिलेक्ट तो कर ही रखा है। अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो ऑप्शंस दे रखे हैं ना पैराग्राफ में, यहाँ पर आप इस वाले पे क्लिक करोगे तो ये क्या दे रहा है, लेफ्ट अलाइन। इस पे करोगे तो ये क्या दे रहा है, सेंटर में अलाइन करेगा। और ये वाला क्या करेगा, राइट में अलाइन करेगा। लेकिन ये वाला क्या करेगा आपका, ये करेगा जस्टिफाई। आप देख सकते हो वहां पर लिखा भी आता है justify control plus J. Actually ये करता क्या है, ये डॉक्यूमेंट के दोनों साइड से मार्जिन को इक्वली छोड़ देता है और टेक्स्ट के बीच में अच्छा खासा स्पेस छोड़ देता है ताकि टेक्स्ट और अच्छे से दिखे। जैसे कि हम इसमें कर देते हैं इस पे क्लिक, ये मैंने माउस की हेल्प से किया है अभी।
अभी आप देख सकते हो टेक्स्ट का देखते हो आप, मार्जिन देखो दोनों साइड्स में किस तरीके से आ गया है, और जो मेरे वर्ड्स हैं वो इतने स्पेस में आ गए हैं कि दोनों तरफ बराबर का मार्जिन छूटा हुआ है। तो अच्छा खासा इसमें टेक्स्ट दिखता है और दिखने में ये बिल्कुल ठीक लगता है ऐसे टेक्स्ट के मुकाबले। ये कैसा है, लेफ्ट अलाइन है, ये जो नीचे लिखा हुआ है ये वाला टेक्स्ट, और ये वाला जो मेरा पैराग्राफ है ये कैसे आया है, कंट्रोल प्लस जे करके। तो बेसिकली अगर मैं देखो कंट्रोल प्लस जे दबाऊं, अभी ये कैसा हुआ है, left align. Control plus J मैं फिर से दबाऊं तो ये मेरे को कैसा दे देगा, पूरा बराबर का टेक्स्ट। तो कंट्रोल प्लस जे किस लिए हम यूज कर रहे हैं, बेसिकली हम इसका यूज कर रहे हैं लेफ्ट अलाइन और इस वाले टेक्स्ट के स्विच करने के लिए, यानी कि या तो ये लेफ्ट अलाइन चले जाएगा या फिर इससे चले जाएगा, यानी इन दोनों के बीच में ये जो है स्विच करते रहेंगे हमारे टेक्स्ट जो है, या तो लेफ्ट अलाइन होगा या फिर ऐसा होगा। कंट्रोल प्लस जे दबाने से इन दोनों के बीच में ये चेंज होता रहेगा। तो ये था हमारा कंट्रोल प्लस जे का यूज। कंट्रोल प्लस बी करने से क्या होगा, अब ये जो मेरे पास में टेक्स्ट सिलेक्टेड है, अगर हम इसमें कंट्रोल प्लस बी कर देंगे तो आप देखो ये टेक्स्ट मोटा हो गया है, तो ये हो गया है बोल्ड। तो कंट्रोल बी दबाने से बोल्ड हो जाता है, और कंट्रोल बी से बोल्ड होने के बाद कंट्रोल बी फिर से दबाएंगे तो अनबोल्ड भी हो जाता है। तो कंट्रोल बी से बोल्ड होगा। नेक्स्ट है हमारे पास में आई, कंट्रोल आई दबाएंगे तो क्या हो जाएगा, टेक्स्ट हमारा इटैलिक हो जाएगा। इटैलिक मतलब थोड़ा स्टाइलिश हो जाएगा, जैसे कि अब ये थोड़ा टेढ़ा हो गया टेक्स्ट, तो ये हो गया है इटैलिक। कंट्रोल आई फिर से दबाएंगे तो ये फिर से हमारा नॉर्मल टेक्स्ट हो जाएगा। कंट्रोल आई के बाद है कंट्रोल यू. कंट्रोल यू से आप अंडरलाइन कर सकते हैं टेक्स्ट को। मैंने दबाया कंट्रोल यू, देखो आप सारे टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन हो गई है। अगर आपको कोई पर्टिकुलर आप यहाँ पे कोई डेफिनेशन टाइप आप यहाँ पे लिख रहे हो तो आप क्या कर सकते हो, सपोज ये इसका कुछ है आपको जिसको हाईलाइट करके दिखाना है तो आप इसको कंट्रोल बी कर दो, कंट्रोल अंडरलाइन कर दो, तो आपकी वो चीज अलग से हाईलाइट होके दिखेगी। तो ये था हमारा कंट्रोल यू. नेक्स्ट है हमारे पास में कंट्रोल प्लस एंटर। कंट्रोल और एंटर दबाने से हमारे पास में एक पेज ब्रेक आ जाता है। देखते हैं कैसे। तो हम यहाँ से पेज ब्रेक कर लेते हैं। सपोज मेरे पास में यहाँ से ये पेज स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया, कर्सर मैंने इसका यहाँ पे कर दिया है अभी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इस वाले इसमें की का यूज करेंगे। कंट्रोल प्लस एंटर दबाना है हमें, तो हम दबा देते हैं कंट्रोल प्लस एंटर। अब आप देखो मैंने ये वाला जो ये कर्सर है ये मैंने यहाँ पर डाला था। अब ये वाले स्टेटमेंट से बाकी जो सारा टेक्स्ट है मेरा, जो भी मैंने इसमें डॉक्यूमेंट में डाला है, वो सब मेरा नेक्स्ट पेज से स्टार्ट हो गया है।
और जो पिछला वाला पेज था वो एज इट इज खाली रह जाएगा मेरे पास में। तो आप देख सकते हो इसके नीचे का जो चीज थी वहां पर मेरा क्या आ गया, एक पेज का ब्रेक आ गया है, यानी कि वो वाला पेज खाली छोड़ के और वो नेक्स्ट पेज से आपकी चीज स्टार्ट हो जाएगी, जिस भी चीज से आपने डाला होगा। अगर इसी तरीके से मेरे को ये वाला भी नेक्स्ट पेज में चाहिए तो कंट्रोल एंटर दबा के ये आ गया मेरा नेक्स्ट पेज पे। तो इसे हम कहते हैं पेज ब्रेक, एक पेज छोड़ के और फिर नेक्स्ट पेज से आता है। अब ये मेरा एज इट इज खाली छूट जाएगा, तो इसको पेज ब्रेक बोल देते हैं। तो ये था मेरा कंट्रोल और एंटर का। नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस होम। कंट्रोल और होम दबा देते हैं। अब हम दबाएंगे control plus home. Control home दबाने से आपको इस माउस की हेल्प से इसको ऊपर ले जाने की जरूरत नहीं है, बार बार डॉक्यूमेंट को बार बार नीचे ले जाने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट दबाएंगे कंट्रोल और होम और आपको ये डॉक्यूमेंट के टॉप पे पहुंचा देगा, बिल्कुल स्टार्टिंग में ले आएगा डॉक्यूमेंट के। नेक्स्ट है हमारे पास में कंट्रोल प्लस एंड। कंट्रोल और एंड दबाने से जैसे कि एंड है तो ये आपको एंड में ले जाएगा। अब हम सबसे कंट्रोल होम दबाने से सबसे ऊपर आ गए। अब हम कंट्रोल एंड दबाने से डॉक्यूमेंट के सबसे नीचे आ गए। तो सबसे एंड में यही वाली चीज है, आप देख सकते हैं सबसे नीचे ही मेरे को ले आया। तो ये था कंट्रोल होम और कंट्रोल एंड की का यूज। नेक्स्ट हमारे पास में है कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन का साइन है, use to increase font size. तो अभी हम पहले सिलेक्ट कर लेते हैं, तो सारा ही हम सिलेक्ट करेंगे। अगर कंट्रोल ए दबाएंगे सिलेक्ट ऑल हो गया है। अब हम क्या करेंगे, control shift then greater than का साइन है। अब आप देख सकते हो सारा टेक्स्ट जो है वो कैसा होता जा रहा है, बड़ा होता जा रहा है। तो ऐसे करके हम इसका फॉन्ट साइज इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये मेरा फॉन्ट साइज इंक्रीज हो गया। अब जैसे इंक्रीज हुआ है वैसे डिक्रीज भी हो सकता है। तो डिक्रीज करने के लिए क्या होगा, कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन का साइज, तो ये आपके फॉन्ट साइज को डिक्रीज भी कर देगा। अब मैंने क्या कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन का साइन। अब आप देख सकते हो फिर से मेरा टेक्स्ट जो है वो छोटा हो गया है, या फिर आप इसको कितना भी छोटा कर सकते हैं। इतना छोटा हो गया दिख भी नहीं रहा है। तो ये फिर से हमारा नॉर्मल टेक्स्ट आ गया है। नेक्स्ट हमारे पास में है F12। F12 को हम यूज करते हैं सेव एज के लिए, use to save as the document. तो हम सिर्फ दबाएंगे F12 की। अब आप देख सकते हो डायरेक्टली पूछ रहा है सेव एज करने के लिए, इस फाइल को किस नाम से करना है, किस टाइप में करना है, और सेव आप कर सकते हैं। डायरेक्ट F12 की दबानी है, इसमें कंट्रोल का यूज नहीं है। नेक्स्ट है हमारे पास में alt plus F4, use to close exit the program. जिस भी प्रोग्राम में आप काम कर रहे हैं उसको क्लोज करना है, एग्जिट करना है, आपको माउस को यहाँ पर ले जाकर इस बटन को दबाने की जरूरत नहीं है। आप सीधा यहाँ पर क्या दबा सकते हैं, ऑल्ट प्लस F4 का आप यूज इसमें कर सकते हैं।
इसको दबाते ही आपसे ये पूछ रहा है save changes to work file, तो आप करेंगे इसमें सेव, तो ये इसको कर देगा एग्जिट। तो इस तरीके से आप जो है प्रोग्राम को एग्जिट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
California dreaming about.